हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से और I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को एकदम कंटिन्यू और मस्त तरीके से कर रहे होंगे। तो आज मैंने जो वीडियो ये मैं बनाने जा रही हूँ स्पेशली किसके लिए है, Housewife के लिए है, क्योंकि मैं खुद मैरिड हूँ और मुझे पता है कि मैरिड होते हुए पढ़ाई को कंटिन्यू करना एक बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क होता है, पर नामुमकिन नहीं होता है। ओके, तो आज हम बात करेंगे इस चीज़ को लेकर कि अगर आप Housewife हैं तो देखो, एक तो Housewife के पास बहुत सारे काम होते हैं, मुझे भी करने पड़ते हैं, तो मैं अपने आप से समझती हूँ कि हमारे लिए पढ़ाई के लिए टाइम एक मतलब प्रॉपर बैठ के पढ़ने के लिए टाइम निकालना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। और 20 डेज़ में आप वो कौन-कौन से काम हैं या फिर वो कौन सी गलतियाँ हैं जिसको आप इग्नोर कर सकते हो, कहाँ से आप एक्स्ट्रा टाइम निकाल सकते हो, कहाँ से वो एफर्ट्स हैं जो आप डाल के और अपने पेपर को कंप्लीट कर सकते हो। ओके, सारी बात करेंगे इस वीडियो में। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं कोई सुनी सुनाई बात नहीं कहती हूँ, जेन्युइनली जो मैं फील करती हूँ, मैंने फेस किया है चीज़ों को, मैं उस पर बात करती हूँ और किस तरीके से मतलब अपने एक्सपीरियंस को यहाँ पे शेयर करती हूँ। और आप कर रहे हैं किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी, चाहे फिर वो supertet हो, kvs हो, एनवीएस हो, सीटेट हो, आपको डेफिनेटली यहाँ से हेल्प मिलने वाली है, क्योंकि देखो एक्सपीरियंस एक बहुत बड़ी चीज़ होती है और जो इंसान गलतियाँ करता है उसके पास एक्सपीरियंस बहुत हो जाता है। तो इसलिए आप खुद गलतियाँ करो और फिर उससे सीखो, ताकि आप अपनी, अपना जो टाइम है उसको बर्बाद करो। उससे अच्छा है कि आप दूसरों की गलतियों से सीखो। ओके, और वहाँ से सीख लेके आप लाइफ में अपनी वो गलतियाँ ना करो तो अपनी लाइफ में आप उससे भी आगे जा सकते हो। तो हम Housewife के लिए ऐसा नहीं होता है। देखो कुछ लोग क्या कहते हैं कि आप मतलब कुछ लोग रात के 3 बजे तक पढ़ते हैं, है ना, कोई अपना मतलब सुबह 4 बजे उठ जाता है। तो हम मतलब जैसे जो मैरिड नहीं है या जो वो बच्चे हैं जो सिर्फ पढ़ाई पे ही फोकस करते हैं, तो उनके लिए क्या होता है, वो रात के 3 बजे तक 4 बजे तक भी पढ़ के और सुबह आराम से 10 बजे उठ भी सकते हैं। पर हमारी जो प्रॉब्लम होती है वो क्या होती है कि हमें सिर्फ अपनी जिम्मेदारी नहीं लेनी होती है, हमें अपनी फैमिली की जिम्मेदारी लेनी होती है, हमें अपने बच्चों की जिम्मेदारी लेनी होती है और उनके बहुत सारे ऐसे काम हो जाते हैं जो हमें करने होते हैं, उसके बाद हमें घर के सारे काम भी करने पड़ते हैं, है ना। तो इन सारी चीज़ों के बीच में आप किस तरीके से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रख सकते हो, क्योंकि मैंने अभी तक रखा हुआ है और आगे भी रखूँगी। और उनके बीच में भी आपसे ऐसे लोग आते हैं, कम से कम अगर 100 लोग आपसे मिलेंगे तो उनमें से 99 या 98 आपसे ये कहेंगे कि बहुत हो गया, तुम्हारे बस का नहीं है, अब तुम छोड़ दो। सिर्फ 2 से 3% व्यक्ति ऐसे होते हैं जो कहते हैं नहीं आप करो और आप सक्सेस होगे। तो इसलिए सबसे पहले तो जो आपके मतलब आपको जो निगेटिव बोलते हैं उनसे कैसे डील करना है, इन सारी ही चीज़ों पर आज हम बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, लास्ट तक देखना, अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगी और अगर लास्ट में आपको मेरी कही हुई बातों से आप रिलेट कर पाते हो, आपको चीज़ें पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारी आज की जो भी स्ट्रेटजी है स्पेशली फॉर Housewife के लिए, उसको हम देखते हैं। नंबर वन, तो हमें क्या करना होता है, हमें अपने घर के काम भी करने होते हैं। ना तो हम खाना बनाना स्किप कर सकते हैं, ना ही हम अपना साफ सफाई स्किप कर सकते हैं, ना ही हमारे पास और भी बहुत सारे काम होते हैं उनको स्किप कर सकते हैं। तो फिर आप किस तरीके से अपनी पढ़ाई के लिए वहाँ पर टाइम निकालोगे वो मैं बताऊँगी। अब मैं बताऊँगी कि मैं क्या करती थी और मैं किस तरीके से मैनेज करती थी, आप उसको खुद से रिलेट जरूर कर पाओगे। ओके, सबसे पहले तो अब आपके पास 20 डेज बचे हुए हैं और मैंने यहाँ पे एक वीडियो डाला है कि 20 डेज में आप चाहे आप मतलब Housewife के लिए तो हम इसमें बात करने वाले हैं, लेकिन आप नॉर्मल हो या Housewife हो, आपको वो वीडियो जरूर देखना चाहिए। ओके, क्योंकि उससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपको क्या छोड़ना है और क्या पढ़ना है। उस पर आज मैं बात यहाँ नहीं करूँगी, मैं बात करूँगी इस चीज़ पर कि आप टाइम कैसे निकालो और आप अपनी स्ट्रेटजी कैसे बनाओ पढ़ने के लिए। ओके, तो सबसे पहले देखो हमें बहुत सारे काम करने होते हैं, इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपने सारे काम, अब जैसे कि मान लो हम लोग देखो स्टार्टिंग से यानी कि मॉर्निंग से स्टार्ट करती हूँ। मान लो कि आप चार बजे उठते हो, ओके, और आपको अगर पेपर निकालना है तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ेगा। सर्दियाँ आ गई हैं, सभी को पता है, बट जो पढ़ने वाले हैं या जिनको अपनी लाइफ में कुछ करना है वो इन सारी चीज़ों को पार करके, इन सारी चीज़ों का सामना करके और वो वो करते हैं जिससे कि उन्हें लाइफ में सक्सेस मिलेगी। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने चार बजे मॉर्निंग के उठने से। तो चार बजे अगर आप उठ जाओगे, दस पंद्रह मिनट आपको हो सकता है पानी वानी पीने फ्रेश होने में लग जाएगा, तो आप सवा चार से ढाई घंटे का आपका पेपर होता है, ऑफिशियल पेपर निकाल लीजिए। मैंने बहुत बार बात करी है कि आप सच में अगर मतलब प्रैक्टिस ऐसी करना चाहते हैं जो कि आपके बिल्कुल सटीक रणनीति के साथ आपका सीटेट पार करवाए, आपका कोई भी एग्जाम पास कराए, तो आप टेस्ट बुक को जरूर डाउनलोड करना, बेस्ट ऐप है और बहुत अच्छा आपको उसका रिजल्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि मुझे मिला है इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप भी उसका फायदा वहाँ से उठाओ। सौ रुपये में आपको साल भर का सब्सक्रिप्शन वहाँ पे मिल जाएगा। एक तो रही हमारी ये बात कि आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है, ओके। अब वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आप सुबह उठते ही देखो प्रैक्टिस मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप सुबह उठ के कोशिश करो, आप चार से साढ़े छः में, ओके, चार से पाँच और पाँच से छः, छः से साढ़े छः, यानी कि चार से और साढ़े छः का जो टाइम है, सवा चार से पौने सात भी मान लो, तब भी आप ढाई घंटे का जो पेपर उसको प्रॉपर, क्योंकि सुबह देखो बच्चे भी नहीं उठते हैं, सुबह फैमिली में कोई भी नहीं उठता है, अपना एकदम फ्रेश हो जाओ और उसके बाद आप अपना पेपर लगाने वहाँ पे बैठ जाओ। सुबह हमारा माइंड एकदम शांत होता है और वहाँ पे हमने जो चीज़ें पढ़ी हैं वो हमें बहुत अच्छे से वहाँ पे याद भी रहती हैं। तो जब आप क्या करोगे, आप चार से छः यानी कि चार से साढ़े छः यानी कि ढाई घंटे जब आप अपना ये पेपर लगा लोगे वहाँ पे, तो आपको देखो एक तो क्या पता चल गया आपके नंबर कितने आ रहे हैं, ठीक है, उनको लिख लो। उसके बाद वहां पे आपको एनालिसिस में पता चल जाएगा कि आपके किस किस टॉपिक में आप वीक हो जैसे, और सबके नंबर क्या किया करो हमेशा अलग लिखो, सीडीपी में कितने हैं, ठीक है, और जिसमें 25 प्लस जा रहे हैं उस पर आपको ज़्यादा टाइम लगाने की ज़रूरत नहीं है अब, क्योंकि वो आपका वेस्ट चला जाएगा, उसमें ध्यान नहीं देना। जिसमें आपके 10 या 15 नंबर आ रहे हैं, मतलब उससे भी नीचे आ रहे हैं, तो वो पेपर वहाँ पे आप ये डिसाइड करोगे, आप खुद से डिसाइड करोगे। देखो वो आपको कोई और नहीं बता पाएगा कि आपका कौन सा वीक सब्जेक्ट है। आपका जो भी वीक सब्जेक्ट है जिसमें आपके 15 से कम आ रहे हैं नंबर या 15 के आसपास है, तो उस पर आप फोकस करो। मान लो आपके हिंदी या सीडीपी या फिर इंग्लिश सीडीपी में दो में किसी में बढ़िया 25 प्लस आ रहे हैं, तो उसको आप उसी तरीके से बस डेली प्रैक्टिस करते जाओ प्रैक्टिस सेट के द्वारा, उसको आपको पढ़ने की जरूरत अब नहीं है, ठीक है। और उसके बाद आपका क्या है बच्चा, आपका ईवीएस या जो भी है, तो किसी में अगर आपके मतलब 20 के आसपास आ रहे हैं तो उसको आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। और मान लो कि दो सब्जेक्ट आपके ऐसे हैं जो कि आपके क्या हैं, जो कि आपके 15 से भी नीचे हैं या 15 के आसपास हैं, तो उन पे इन 20 दिनों में फोकस करो कि वो जो है आप 20 के पास उनको ले जाओ। देखो अगर आप 25 प्लस दो में स्कोर करते हो तो आपका 50 सीधा हो जाता है वहां पे, ओके। उसके बाद आप 20 20 20 यानी कि 60 ये हो गया, 60 50 आपका 110 होता है। और अगर आप 110 पर भी फोकस कर लोगे तो आपका जो है 90 प्लस आराम से आ जाएगा। और आपको अपना पेपर क्लियर करना है, आप मार्क्स के पीछे अब मत भागो, क्योंकि अब जिसने बिल्कुल पढ़ाई नहीं की है वो मार्क्स के पीछे भागेगा तो वो मतलब उसका फेल होने का चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि आप प्रेशर लोगे, बर्डन लोगे, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जितना पढ़ना चाहिए वो भी नहीं पढ़ोगे और बेवजह आपको एंजाइटी होगी, आपको डिप्रेशन होगा। तो इसलिए अपने हल्के माइंड से, पॉजिटिव माइंड से अब चीज़ों को उस तरीके से और स्मार्टली वर्क करने की ज़रूरत है। उसके बाद आपने वहाँ पे आपने पेपर लगा लिया और आपने नोट डाउन कर लिया उन चीज़ों को कि मुझे आज कौन कौन से टॉपिक को कवर करना है। अब सुबह सुबह क्या होता है, सुबह सुबह देखो हमें बच्चे को स्कूल भी भेजना होता है, हमें सभी का लंच बनाना होता है और भी बहुत सारे जो घर के साफ सफाई और सुबह का ब्रेकफास्ट वगैरह उतना सारा काम, तो आपका लगभग आप ट्राई करो कि आप 11 बजे तक यानी कि साढ़े छः से पौने सात से सात से मान लो तो आठ नौ दस ग्यारह, यार चार घंटे में, में कोई भी अगर आपको पढ़ना है तो आपको इतनी स्पीड तो दिखानी पड़ेगी। आप ग्यारह चार से ग्यारह आप अपना नहाना धोना जितना भी आपका घर का काम है, और ग्यारह बजे तक दस बजे तक सभी लोग चले भी जाते हैं ऑफिस वगैरह, ओके। तो उसके बाद आप क्या कर सकते हो, अगर आपके बच्चे को मतलब वैन लेके आती है या आपके बच्चे को खुद आपको लेने जाना है तो उस हिसाब से आप इस चीज़ को डिवाइड कर सकते हो, क्योंकि मैं अपने बेटे को खुद लेने जाती हूँ तो मुझे वहाँ पे एक ब्रेक चाहिए होता है, फिर उसको लेने के बाद एक घंटे का ब्रेक मेरा हो जाता है। और अगर आपका बच्चा वैन या किसी से दो बजे ढाई बजे जैसा भी आता, मान लो ग्यारह हो गए तो बारह एक एक डेढ़ बजे से पहले बच्चों की छुट्टी इस टाइम नहीं होती है, तो आप क्या कर सकते हो ग्यारह से एक यानी कि दो घंटे का आपका टाइम स्लॉट ये हो गया। इसमें आपने जो वो प्रैक्टिस की थी वहाँ पे जो आपके डाउट्स थे आप उनको क्लियर करो, ओके, उनको लिखो, उनको प्रैक्टिस करो, बार बार उन चीज़ों को देखो।
उसके बाद आप मान लो दो बजे बच्चे आ गए तो दो से चार, अब देखो हम Housewife है, मैं समझ सकती हूँ कि इतना काम करने के बाद जो बंदा चार बजे से उठा है उसको रेस्ट भी चाहिए, क्योंकि एक प्रॉपर मतलब आपकी बॉडी को प्रॉपर वर्क करने के लिए थोड़ा बहुत रेस्ट चाहिए होता है। तो वहाँ पे आप आधा घंटे फिफ्टीन मिनट मतलब आराम से बैठ सकते हो और अपने बच्चे का होमवर्क वगैरह हो जाता है, बच्चे आते हैं तो उनको खाना खिलाना, चेंज करना कपड़े, काफ़ी सारी चीज़ें हो जाती हैं। फिर उनको या तो ट्यूशन छोड़ना होता होगा या फिर उनको सुलाना होता है। मैं वही बता रही हूँ जिस तरीके से मैं अपना रूटीन फॉलो करती हूँ, आप रिलेट कर सकते हो। अगर आपके पास यहाँ से एक्स्ट्रा टाइम कहीं से भी निकल आता है तो वो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। ओके, यहाँ पे मान लो अब आपके बच्चे को आपने ग्यारह से बारह, बारह से एक आपने पढ़ लिया, अब एक से तीन के बीच में या एक से साढ़े तीन के बीच में आप ट्राई करो कि आप बच्चे को होमवर्क वगैरह करा के थोड़ा बहुत उसको टीवी वगैरह देखे तो दिखा दो और उसके बाद आप उसको सुला दो। चार बजे तक आप कोशिश करो बच्चे को सुला दो, ठीक है। उसके बाद सात आठ बजे से पहले घर पे कोई नहीं आता है और बच्चे भी मतलब सो जाते हैं। तो उसके बाद आप चार से पाँच छः सात, यानी कि चार से स्टार्ट करोगे, पाँच छः सात, तीन घंटे का आपका टाइम स्लॉट ये हो गया। इसमें आप क्या कर सकते हो, आप फिर से एक प्रैक्टिस सेट अपना लगाइए, ठीक है, कि इस टाइम पे आपको दो प्रैक्टिस सेट पर डे लगाने हैं। अगर आप इतना नहीं कर पा रहे हो तो आपकी प्रैक्टिस समझ लो बहुत कम चल रही है। आप सात बजे से और दस बजे के बीच में ट्राई करो आपका जो डिनर है या जो भी है आप उसको फिनिश कर सको दस बजे तक अपने काम को। और दस से लेकर बारह, दस से लेकर ग्यारह बजे तक आप फिर उस चीज़ को एनालिसिस करो, आपके जो टॉपिक्स हैं उनको देखो, ओके, और उनको प्रैक्टिस करो। और जो भी अगर नहीं समझ आ रहा है, आप खुद से प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हो, आपको डाउट है कुछ, तो उन चीज़ों को क्लियर करो। और मैं यहाँ चैनल पर भी प्रॉपर प्रैक्टिस करा रही हूँ। और देखो एक जैसे आप काम कर रहे हो उस बीच में आप कैसे पढ़ाई कर सकते हो वो भी तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। मैं क्या करती थी, मैं जैसे कि मैं आ, खाना बना रही हूँ, किचन में क्या किया हमने अपनी क्लास को खोल के रख लिया, जहाँ पे क्या है कि जहाँ पे आपको क्वेश्चन पढ़ाए जा रहे हो प्रीवियस ईयर, और वहाँ पे मतलब आपको देखना भी नहीं पड़े उधर, और कॉन्सेप्ट आपको बोल के स्वयं ही टीचर बता दे, तो वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। मैं भी ट्राई करती हूँ कि मैं इसी तरीके से आप लोगों को प्रैक्टिस कराऊँ कि आप मतलब काम करते हुए भी उसको अगर ईयरफोन या हेडफोन लगा के सुन रहे हो तो आपको वो क्वेश्चन समझ में आ जाए, वो चीज़ें आपको समझ में आए। तो उस तरीके से आप एक घंटे या दो घंटे मतलब जितनी भी आपके जैसे टॉपिक्स क्लियर नहीं है तो वहाँ पे सुन सुन के भी आपके बहुत सारे टॉपिक क्लियर हो जाते हैं। तो वहाँ पे आप मतलब काम करते हुए भी अपनी पढ़ाई को कर सकते हो। तरीके से आप चीज़ों को मैनेज कर सकते हो और इसमें कुछ आप मॉडिफाई भी कर सकते हो। मान लो कोई शादी तो हो गई है बट उसके बच्चे बच्चे नहीं है तो उसके लिए और भी प्लस पॉइंट है, क्योंकि ऑफिस जाने के बाद उसके बाद आपके पास इतना कोई काम वहाँ पे नहीं बचता है, तो आप अपना और टाइम दीजिए। ये तो मैंने उनके लिए बनाया है जो कि बहुत बिजी हैं, जिनको अपनी फैमिली, बच्चे, हस्बैंड सब कुछ देखना है और उसके बाद भी उन्हें अपने सीटेट को भी क्लियर करना है। तो मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है। I hope आप में से सभी लोगों की जो भी इसको देख रहा है उसकी मदद हो सके। और कौन सी बात आपको सबसे अच्छी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। मैं I hope आपको समझ आया होगा और आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है उसके लिए मैंने वीडियोस ऑलरेडी बना रखे हैं, वहां जाके आप चैनल पे उसको देख सकते हो।
I wish it will definitely help you and thanks for watching. जय हिंद।